कैसे हैं दोस्तों, स्वागत है आपका Free Fire Guns के एक और पार्ट में। अगर आपने हमारे पहले के पार्ट्स अब तक नहीं देखे तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी से जाकर देखिए। हम बात करने वाले हैं Free Fire की Guns की और वो real life में कैसे दिखाई देते हैं। हम Free Fire के कुछ शानदार मेले वेपन्स भी देखेंगे, तो वीडियो में आखिरी तक जरूर बने रहिएगा। Number one, C G fifteen. C G fifteen एक एस एम जी गन है जिसके यूनिक फीचर्स के लिए लोग इसे बहुत पसंद करते हैं। इस गन के साथ आप फॉरग्रिप और मैगजीन को ही लगा सकते हैं। इसके अलावा स्कोप इसमें पहले से ही लगा हुआ आता है। इस गन को जब आप बिना स्कोप के चलाएंगे तो ये आपके रेगुलर एसएमजी की तरह वर्क करेगा और इस गन का एवरेज डैमेज भी सिर्फ 25 होता है, लेकिन स्कोप इन और फुल चार्ज करने के बाद ये गन एक शॉर्ट स्नाइपर के जितना ताकतवर होता है। फुल चार्ज करने पर फायर करने पर इस गन का सिंगल शॉट ही इतना पावरफुल होता है कि वो एक ही बार में एनिमी को ढेर कर देगा। इस गन का डैमेज इस बात पर भी डिपेंड करता है कि इसे कितनी देर तक चार्ज किया गया है। फुल चार्ज करने में इसे सिर्फ 3 सेकंड लगते हैं। इस गन की रेंज 71 है, इसलिए ये मिड रेंज के लिए बेहतरीन गन है। अगर आप इस गन का बेस्ट यूज करना चाहते हैं तो सीवर में रहकर बिना एनिमी को पता चले आपका एक पावरफुल शॉट मारिए, फिर देखिए गन का rate of fire 69, reload speed 62, accuracy 60 और मैगजीन 20 है। बदकिस्मती से ऐसी कोई गन real life में नहीं होती है, लेकिन कल किसने देखा है, शायद कोई ऐसी गन डिस्कवर कर ले। Number two, SPAS 12। SPAS 12 Free Fire की एक बेहद ही पावरफुल शॉटगन है जिसका डैमेज 97 है, लेकिन इस गन को सिर्फ क्लोज रेंज में यूज किया जा सकता है क्योंकि इसकी रेंज सिर्फ 16 है। शॉर्ट रेंज में ये गन बड़ी ही घातक है। अटैचमेंट्स की बात करें तो इसमें सिर्फ मैगजीन लगा सकते हैं। इसमें मैगजीन कैपेसिटी सिर्फ 5 है, इसलिए एक्स्ट्रा गोलियां होना इस गन में काफी इंपॉर्टेंट है। ये गन बहुत स्टेबल है, जिस वजह से इसे वन टैप हेड शॉट के लिए भी जाना जाता है। इस गन का rate of fire 42, reload speed 34 और एक्यूरेसी 10 है, जिसे हम एवरेज भी कह सकते हैं। इस गन के साथ आप जे और कैरोलिन का कैरेक्टर यूज कीजिए, क्योंकि जे का कैरेक्टर गन के मैगजीन की कुछ परसेंटेज रीलोड कर देता है और कैरोलिन शॉर्ट गन की मास्टर है, उसकी मूवमेंट स्पीड 8% तक बढ़ जाती है। इस गन के साथ एक मिड रेंज का गन रखना बहुत जरूरी है। real life में इस गन का नाम फ्रेंची स्पास 12 है। इसे 1979 में Italian fire army company Franchi ने डिजाइन किया था और इसी कंपनी ने मैन्युफैक्चर भी किया है। इस गन को वर्ल्ड वाइड मिलिट्री और पुलिस यूज के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। ये गन सिविलियंस में भी पॉपुलर है। इस गन को काफी सारे वीडियो गेम्स में इस्तेमाल किया गया है। इस गन के सबसे ज्यादा यूजर्स अल्जीरिया, बांग्लादेश, नेपाल और यूएस में हैं। Number 3, shield gun. Shield gun पहली ऐसी गन है जो एनिमी को डैमेज देती है और players की बॉडी को भी डैमेज होने से बचाती है। शील्ड गन एक वॉल की तरह है, वो आपके और एनिमी के बीच आकर आपको बुलेट लगने से बचाती है। लेकिन ये शील्ड इतनी पावरफुल भी नहीं है, कुछ गोलियां लगने के बाद ये गायब हो जाती है और थोड़े समय के कूल डाउन होने के बाद वापस आती है। इस शील्ड गन की एमडीडी से आप अपनी एक्यूरेसी भी सुधार सकते हैं। बिगिनर्स के लिए ये एक अच्छी प्रैक्टिस गन साबित हो सकती है।
आपके प्रॉन होने पर यह शील्ड पूरी बॉडी को सामने से आने वाले बुलेट से कवर कर लेती है। एवरेज डैमेज होने की वजह से इसे आप क्लोज या मिड रेंज के लिए यूज कर सकते हैं। इस गन की मैगजीन कैपेसिटी 30 और रेट ऑफ फायर भी एवरेज है। केवल स्कोप को छोड़कर आप इस गन में सभी अटैचमेंट्स का यूज कर सकते हैं। वैसे तो शील्ड गन जैसा हथियार असल दुनिया में नहीं होता है, लेकिन कुछ इस तरह की शील्ड जरूर बनाई जाती है जो कि बुलेट्स को रोक सके। पुलिस फोर्स इस तरह के शील्ड्स का यूज करती है। Number four, Desert Eagle. Desert Eagle Free Fire की मोस्ट पॉपुलर पिस्टल्स में से एक है, जिसका डैमेज 90 का है। जी हाँ, सही सुना आपने, 90। वैसे तो इसमें सिर्फ सात एच जी एमओ गोलियां ही आती हैं, लेकिन शॉर्ट रेंज के लिए ये सभी गन में बाप है। इस गन में एक्यूरेसी 45, रीलोड स्पीड 69 और रेंज 74 है। ये गन सिर्फ शॉर्ट रेंज ही नहीं बल्कि मिड रेंज के लिए भी बहुत पावरफुल है। इस पिस्टल के साथ आप साइलेंसर और मजल का भी यूज कर सकते हैं। डेजर्ट ईगल real life में एक सेमी ऑटोमेटिक पिस्टल है, जिसे 1979 से 1982 के बीच में मैग्नम रिसर्च और इजरायल मिलिट्री इंडस्ट्री ने डिजाइन और मैन्युफैक्चर किया था। इस गन का ओरिजिन प्लेस यूएस और इजराइल है और इस गन को इसके लार्ज कैलिबर के लिए जाना जाता है।
There's the honeydew. Go for cantaloupe.
इस गन को पोलैंड और पुर्तगाल में काफी यूज किया जाता है। ये 1982 से अब तक सर्विस में है। Number five, hand cannon. Hand cannon Free Fire की पिस्टल गन है, जिसमें लॉन्चर अम्मो का यूज होता है। सुनने में यह काफी ताकतवर लगती है, है ना? लेकिन इस गन की रेंज सिर्फ 10 है, जिस वजह से आप इसे सिर्फ क्लोज रेंज में ही यूज कर सकते हैं। क्लोज रेंज होने के बाद भी इसका डैमेज 90 है, जो कि बहुत अच्छा है। गन का rate of fire below average 27 है, रीलोडिंग स्पीड 62, एक्यूरेसी 34 और गन की मूवमेंट स्पीड 35 है। क्योंकि ये लॉन्चर एमओ का यूज करता है, इस वजह से ये एक सर्टेन एरिया पे डैमेज करता है। हैंड कैनन real life में भी एग्जिस्ट करता है, लेकिन इसका डिजाइन गेम से थोड़ा अलग है और ये बुलेट्स का यूज करके फायर करती है। इस तरह के कैनन्स बनाने की शुरुआत 13 से 14 सेंचुरी के बीच में चाइना में हुई थी, लेकिन वो हैंड कैनन्स आज के हैंड कैनन से काफी अलग थे। इस कैनन्स में जाने वाली लॉन्चर एमओ भी Free Fire में से काफी अलग है। तो दोस्तों, अब तक तो आपने देखे हैं गन्स। अगर आपको Free Fire के कुछ और गन्स के बारे में जानना है और अगर आपने हमारी पिछले वीडियोस नहीं देखी हैं, तुरंत जाके देखिए। गन्स के अलावा मेले वेपन्स हैं जो Free Fire के गेम्स को और भी शानदार बना देते हैं। चलिए हम कुछ ऐसे ही वेपन्स को और करीब से जानते हैं। Number one, katana. Katana samurai का फेवरेट वेपन है। आमतौर पर आप कटाना को हयातो के पास देख सकते हैं। ये Free Fire की सबसे स्टाइलिश मेले वेपन्स में से एक है। कटाना का यूज मोस्टली क्लोज रेंज में किया जाता है। इस वेपन की रेंज Free Fire में यूज होने वाली बाकी वेपन से ज्यादा है, क्योंकि Free Fire एक शूटिंग गेम है, इसलिए कटाना का यूज शायद ही आपको करना पड़े। कटाना का डैमेज 66 और एक्यूरेसी काफी अच्छी है। कटाना real life में एक जापानीज स्वॉर्ड है। इसका यूज फोर्टीन सेंचुरी में जापान में हुआ था और आज भी इसका यूज किया जाता है। कटाना का वेट 1.1 किलोग्राम से 1.5 किलोग्राम तक होता है। पुराने जमाने में समुराई इस स्वॉर्ड का यूज किया करते थे।
Number two, bat. Bat free fire का एक और मेले वेपन है और इससे भी एनिमी को मारा जा सकता है। बैट का एवरेज बॉडी डैमेज 30 से 40 है। वहीं अगर आप हेड शॉट मारें तो एक ही बार में आपका एनिमी ढेर हो जाएगा। इस वेपन को कम ही मौके पर आप यूज कर पाओगे। जी अरीना Free Fire कई इवेंट्स लाती रहती है जिसमें बैट की खूबसूरत स्किन्स आप Free Fire में इक्विप कर सकते हैं। Free Fire के बैट बेसबॉल बैट से इंस्पायर्ड होकर बनाए गए हैं। ये बेसबॉल बैट्स वुडन या मेटल के बने होते हैं। ये अप्रॉक्स एक मीटर और वेट एक किलोग्राम तक होता है। Number three, pan. Melee weapon में पैन का साइज सबसे बड़ा है। इस पैन की खास बात यह है कि आप इससे बुलेट को ब्लॉक कर सकते हैं और अगर पैन एनिमी के पीछे लगा हो और एनिमी आप पर पीछे से फायर करे तो आपको बिल्कुल भी डैमेज नहीं होगा। अगर आप पैन को हाथ में लेकर रन करते हैं तो कैरेक्टर की मूवमेंट स्पीड बढ़ जाती है। सिर्फ बुलेट्स को डिफ्लेक्ट ही नहीं बल्कि आप क्लोज रेंज में पैन की मदद से अपने एनिमी को भी खत्म कर सकते हैं। real life में Free Fire का ये पैन एक आम कुकिंग पैन है जो आपके घर में भी इस्तेमाल होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो पैन असली बुलेट्स को डिफ्लेक्ट कर ले। नंबर फोर, परांग। परांग एक बड़े चाकू या स्वॉर्ड टीपर का वेपन है। इस वेपन का हेडशॉट एवरेज 110 और बॉडी शॉट एवरेज 25 है। परांग का यूज आप गेम में ही कर पाएंगे। परांग को हाथ में लेकर दौड़ने से कैरेक्टर की मूवमेंट स्पीड बढ़ जाती है। असल जिंदगी में परांग इंडोनेशिया में बना था। इसका ज्यादातर यूज ऑस्ट्रेलियन लोग करते हैं। चॉपिंग के लिए ये एक बेहतरीन वेपन है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल Fact FC को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।